याकूब की पत्री पहला अध्याए परमेश्वर के और प्रभुईश मसीह के दास याकूब की ओर से उन बारहों गोत्रों को जो तितर बितर होकर रहते हैं, नमस्कार पहुँचे. हे मेरे भाईयो जब तुम नानप्रकार की परिक्षाओं में पड़ो, तो इसको पूरे आनंद की बात समझो, यह जानकर कि तुम्हारे विश्वास के पर्खे जाने से धीरज उत्पन होता है, पर धीरज को अपना पूरा काम करने दो, कि तुम पूरे और सिध हो जाओ, और किसी बात की घटी न रहे, पर यदि तुम में से किसी को बुद्धी की घटी हो, तो परमेश्वर से मांगे, जो बिना उलहना दिये सब को उदारता से देता है, और उसको दी जाएगी, पर विश्वास से मांगे, और कुछ संदेह ना करे, क्योंकि संदेह करने वाला कि लहर के समान है, जो हवा से बहती और उचलती है, ऐसा मनुष यह न समझे कि मुझे प्रभू से कुछ मिलेगा, वह व्यक्ति दुचित्ता है, और अपनी सारी बातों में चंचल है, दीन भाई अपने उचे पत पर घमन करे, और धन्वान अपनी नीच दशा पर, क्योंकि वह घास के फूल की नाई जाता रहेगा, क्योंकि सूर उद्य होते ही कड़ी धूप पड़ती है, और घास को सुखा देती है, और उसका फूल जढ़ जाता है, और उसकी शोभा जाती रहती है, उसी प्रकार धन्वान भी अपने मार्क पर चलते चलते धूल में मिल जाएग धन्य है वह मनुष जो परिक्षा में स्थिर रहता है, क्योंकि वह खरा निकल कर जीवन का वह मुकुट पाएगा, जिसकी प्रतिग्या प्रभू ने अपने प्रेम करने वालों को दी है, जब किसी की परिक्षा हो, तो वह यह ना कहे कि मेरी परिक्षा परमेश्वर की और स होती है, क्योंकि न तो बुरी बातों से परमेश्वर की परिक्षा हो सकती है, और न वह किसी की परिक्षा आप करता है, परंतु प्रत्यक व्यक्ति अपनी ही अभिलाशा से खिच कर और फस कर परिक्षा में पढ़ता है, फिर अभिलाशा गर्भवती होकर पाप को जनता है और पाप जब बढ़ जाता है, तो मृत्य को उत्पन करता है। हे मेरे प्रेभाईयो, धोखा न खाओ, क्योंकि हर एक अच्छा वर्दान और हर एक उत्तम दान उपर ही से है, और जोतियों के पिता की ओर से मिलता है, जिसमें न तो कोई परिवर्तन हो सकता है, और न अदल ब प्रकार के प्रथम फल हो। हे मेरे प्रिय भाईयो, यह बात तुम जानते हो, इसलिए हर एक मनुष सुनने के लिए ततपर और बोलने में धीरा और क्रोध में धीमा हो, क्योंकि मनुष का क्रोध परमेश्वर के धर्म का निर्वाह नहीं कर सकता, इसलिए सारी मलिंता और बैर भाव की बढ़ती को दूर करके उस वचन को नम्रता से ग्रहन कर लो, जो हिर्दय में बोया गया और जो तुम्हारे प्राणों का उद्धार कर सकता है। परम्तु वचन पर चलने वाले बनो और केवल सुनने वाले ही नहीं, जो अपने आपको धोका देते हैं। क्यों और तुरंत भूल जाता है कि मैं कैसा था। पर जो व्यक्ति स्वतंत्रता की सिध्ध व्यवस्था पर ध्यान करता रहता है, वह अपने काम में इसलिए आशिश पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं, पर वैसा ही काम करता है। यदि कोई अपने आपको भक्त समझे और अपनी हिर्दय को धोका दे, तो उसकी भक्ती व्यर्थ है। हमारे परमेश्वर और पिता के निकट, शुद्ध और निर्मल भक्ती यह है कि अनाथों और विध्वाओं के कलेश में उनकी सुधीलें और अपने आपको संसार से निश्कलंक रखें।